जय हिंद सभी दोस्तों को, वंदे मातरम। आज के इस वीडियो में दोस्तों आपके लिए मैं मैथ के वो क्वेश्चन लाया हूं जो सीटेट के प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं और टोटली आपका एनसीईआरटी बेस्ड है। आप पेपर उठा के देख सकते हैं। तो आज दोस्तों वीडियो में धांसू क्वेश्चन है मैथ के, कुछ सॉल्व करेंगे, वीडियो में आगे बढ़ेंगे। थोड़ा सा कोल्ड की वजह से गला खराब हो हो गया है तो मैनेज कर लीजिएगा, थोड़ी आवाज भारी हो गई है। पहला क्वेश्चन क्या है, छह अंकों की सबसे छोटी विषम संख्या और चार अंकों की सबसे बड़ी सम संख्या के बीच का अंतर आपको बताना है। बहुत धांसू क्वेश्चन है, सीटेट में कुछ ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो छह अंकों की सबसे छोटी विषम संख्या कौन सी हो जाएगी दोस्तों? छह अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन सी होती? एक लिखिए और आप पांच जीरो लिख दीजिए, ये आपकी हो गई छह अंकों की सबसे छोटी संख्या। अब यहां से आप क्या करेंगे, विषम संख्या पूछ रहा है, ये तो भाई इवन नंबर है ना, ये इवन नंबर है क्योंकि इसमें जीरो लास्ट में है, तो सबसे छोटी आपको बतानी है विषम संख्या। तो एक करिए और फिर एक दो तीन चार और यहाँ पे एक लिख दीजिए, ये क्या हो गया आपकी सबसे छोटी विषम संख्या हो गई। अब कहता है चार अंकों की सबसे बड़ी सम संख्या, तो चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या दोस्तों क्या होती है, चार बार नौ नौ हम लिख देते हैं, लेकिन सम संख्या कह रहा है तो यहाँ आठ लिख दें, तो आपकी ये क्या हो गई, चार अंकों की सबसे बड़ी क्या हो गई सम संख्या। अब इनका अंतर कह रहा है ना, तो यहां से लिख लेंगे हम नाइन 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 और आपका अब कर देंगे सब्ट्रैक्ट यानी घटाना। 11 से 8 गया 3, यहाँ 9 दोस्तों, 9 से 9 गया 0, यहाँ 0 0 9, और ये आ रहा आपका आंसर नाइन ट्रिपल जीरो थ्री। किस ऑप्शन में है दोस्तों, बी ऑप्शन में है। धुआंधार तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, B option is correct option. अगला क्वेश्चन क्या है, राम को श्याम से 8 अंक अधिक मिले, उसी परीक्षा में अनिल ने राम से 4 अंक अधिक प्राप्त किए, जब तीनों को कुल मिलाकर 128 अंक मिले तो राम द्वारा प्राप्त अंक कितने हैं। तो भैया श्याम लिखिए और राम लिखिए, यहाँ पे अनिल लिखिए, ठीक है। अब माना कि इसे x मिलते हैं तो राम को श्याम से 8 अंक अधिक मिले, यानी राम को भैया x प्लस आठ मिल गए, और उसी परीक्षा में अनिल ने राम से 4 अंक अधिक प्राप्त किए, अनिल ने किससे, राम से भैया 4 अंक, यानी इनके x प्लस आठ थे तो 4 अंक और जुड़ गए तो x प्लस बारह अनिल ने प्राप्त किए। अब टोटल 128 है, कितना टोटल 128 है, तो x तीनों को जोड़ देंगे, x plus x plus x, तीन एक्स हो गया मित्र, और 8 और 12 को जोड़ देंगे तो 20 हो गया, और 20 ये उधर जाके घट जाएगा तो तीन एक्स बराबर क्या हो जाएगा, 100, आपका 108 हो जाएगा, ठीक है, 108 होगा। काट देंगे दोस्तों इधर से तो आपका तीन तीन नौ और तीन छक अट्ठारह हो जाएगा, x बराबर 36 हो जाएगा। राम द्वारा प्राप्त अंक कह रहा है तो राम द्वारा x प्लस आठ है ना प्राप्त अंक, तो छत्तीस प्लस आठ कर देंगे और आठ छः चौदह, तीन एक चार, फोर्टी फोर यानी चौवालीस हो जाएंगे नंबर राम के। आप सबके निकाल सकते हैं, बस x की वैल्यू रख के आप सबके नंबर निकाल सकते हो। पटना के एक स्टेडियम में दौड़ने के लिए सिर्फ 800 मीटर का एक ट्रैक है। यदि आप स्टेडियम के ट्रैक पर 20 किलोमीटर की मैराथन दौड़ते हैं तो आपको ट्रैक के कितने चक्कर लगाने होंगे? ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं। इसमें देखेंगे क्या है दोस्तों, दौड़ने के लिए ट्रैक कितना है, 800 मीटर का ट्रैक है, ठीक है, बात सही है। यदि स्टेडियम पर आप, आप स्टेडियम के ट्रैक पर 20 किलोमीटर मैराथन दौड़ते हैं, 800 मीटर का है भैया, तो 20 किलोमीटर मैराथन आपको दौड़नी है, ठीक है, तो 20 किलोमीटर दिया है, इसे भी मीटर में बदलेंगे तो हम जानते हैं 1 किलोमीटर बराबर 1000 मीटर, यानी टोटल आपका हो जाएगा दौड़ कितनी हो जाएगी, 20000 मीटर हो जाएगी। और 800 मीटर का एक चक्कर है दोस्त, तो 800 से हम अगर इसे 20000 को डिवाइड कर देंगे, दो जीरो दो जीरो कैंसिल, और आठ दूनी सोलह, आठ पंचे चालीस, ठीक है, डिवाइड करेंगे 200 को 8 से, 25 आ जाएगा। और आपको चक्कर कितने लगाने होंगे, 25 चक्कर लगाने होंगे। ऑप्शन बी इज करेक्ट. बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन लेंगे। और अगला क्वेश्चन दोस्तों क्या है, अगला क्वेश्चन कह रहा है, बहुत अच्छे से सॉल्व करेंगे। एक विद्यार्थी का स्कूल उसके घर से 5 किलोमीटर की दूरी पर है, यानी स्कूल और उसके घर के बीच की दूरी कितनी है, 5 किलोमीटर है, ठीक है। यदि वह 100 मीटर प्रति मिनट की गति से, 100 मीटर प्रति मिनट दिया गया है, सुबह 7:45 पे चलना शुरू करता है, तो वह कितने बजे स्कूल पहुंच जाएगा। गति दोस्तों उसकी कितनी है, एक मिनट में, एक मिनट में कितना, 100 मीटर, मीटर को हम एम आई लिख देते हैं, ठीक है। तब एक मिनट में 100 मीटर चलता है, ठीक है, वह स्टूडेंट चलता है। अब यहां से देखिएगा, अगर मैं 10 से कर दूं ना इधर और इधर गुणा, तो 10 मिनट में कितना हो जाएगा, 10 मिनट में हो जाएगा 1000 मीटर, और 1000 मीटर हम जानते हैं 1 किलोमीटर के बराबर होता है, यह भी हम सब जानते हैं। तो दोस्तों 10 मिनट में वो 1 किलोमीटर चलता है, तो दूरी कितनी है, 5 किलोमीटर। तो 5 किलोमीटर कितनी देर में चलेगा, तो यहां से 5 किलोमीटर मैं कह सकता हूं कि 50 मिनट में चलेगा। 5 किलोमीटर जो है वो 50 मिनट में चलेगा। अब 50 मिनट उसे लगते हैं घर से स्कूल के बीच में, ये हमने निकाल लिया। 7:45 पर चलना शुरू करता है बच्चा, कब, 7:45 पर चलना शुरू करता है और 50 मिनट लगते हैं। तो यहां से हम देखेंगे, पहले मैं आपको सही से समझा देता हूं, इसको जोड़िएगा, इसको जोड़ेंगे तो 5 हो जाएगा, पांच चार नौ हो जाएगा, सात पंचानवे हो गया, ठीक है। अब पंचानबे मिनट तो होते नहीं, तो 60 यहां से ले आएंगे, 1 घंटा बन जाएगा, तो बच जाएगा 8, ठीक है। और इधर कितना बचेगा आपका, 35 बचेगा, 60 भाई माइनस कर देंगे, इधर ले आएंगे, 7 में जुड़ जाएगा, 8 बच जाएगा, और इधर 35 मिनट बच, आपके बचेंगे, 8:35 हो जाएगा टाइम। और सुबह दिया है तो सुबह तो होगा भैया, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।